हम लोग आजकल बांटने की संस्कृति में यकीन करने लगे हैं। सब कुछ बांट लिया, धरती बांट ली, देश बांट लिए, राज्य बांट लिए, पार्टियां बांट ली, विचारधाराएं बांट ली, ईश्वर बांट लिया, पानी बांट लिया, हवा बांट ली। और जब बांटने को हमारे पास कुछ नहीं बचा तो सृष्टि का जो सबसे अविभक्त शब्द था प्यार, हमने उसे भी बांट लिया। ईश्वर के प्रति प्यार तो भक्ति, माँ के प्रति प्यार तो वात्सल्य, बहन के प्रति प्यार तो स्नेह, पत्नी के प्रति प्यार तो कामना, प्रेमिका के प्रति प्यार तो वासना। लेकिन मैं सिद्ध करता हूं, प्रबुद्ध श्रोताओं के बीच खड़ा हूं और मुझे बता देना कि अध्यात्म आपके आसपास से गुजरता है, कि कृष्ण का प्यार राधिका के लिए भी उतना ही पवित्र और पावन था जितना रुक्मणी, जसोदा और मीरा के लिए था। ये देश उस संस्कृति का देश है कि जमुना के इस किनारे पर राधा गर्म दूध पी ले तो जमुना के उस किनारे पर कृष्ण के मुंह में छाले पड़ जाते थे।
वाह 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 भाई, कमाल है, कमाल है,
हम लोगों ने उस प्रेम को जिया है। एक कविता पढ़ता हूं, जीवन में जिस किसी को प्रेम किया हो, किसी वात्सल्य की, किसी भक्ति की, किसी स्नेह की बात नहीं करता, जिस किसी को प्रेम किया हो उसका चित्र इस कविता की शब्दों के साथ साथ बनाना शुरू करना और अंतिम पंक्ति में उस चित्र में कुछ नए रंग भर दूंगा। इस दावे के साथ एक रचना आपके बीच पढ़ता हूं, प्रवाह की रचना है, एक शब्द भी छूट गया तो कविता छूट जाएगी। कि उससे नहीं मिलूं तो मन में बेचैनी सी रहती है, उससे नहीं मिलूं, चित्र बनाना जिसे प्यार किया हो, कि उससे नहीं मिलूं तो मन में बेचैनी सी रहती है, उसकी आंखों में एक पावन देवनदी सी बहती है, उसके गोरे नर्म गुलाबी पांव बहुत ही सुंदर हैं, उसकी बातें निश्चलता का ठहरा हुआ समंदर हैं, उसकी बोली मुझको सब वेदों से सच्ची लगती है, उसकी मीठी मीठी बातें कितनी अच्छी लगती हैं, वो अक्सर मेरे कंधे पर सर रखकर सो जाती है, वो जिससे दो घड़ी बोल ले उसकी ही हो जाती है, मुझको उसके बालों को सहलाने में सुख मिलता है, उसकी कोमल बाहों में घिर आने में सुख मिलता है, वो मेरे सूने जीवन में काजल बनकर लेटी है।
बहुत अच्छा है चिराग। वाह वाह, उससे नहीं मिलूं तो मन में बेचैनी सी रहती है। वाह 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 वाह, सुख मिलता है। वाह
और अंतिम पंक्ति संभाल लेना, रंग भरता हूं कविता में, कि वो मेरे सूने जीवन में, वो मेरे सूने जीवन में काजल बनकर लेटी है, वो फुलवारी सी लड़की मेरी छोटी सी बेटी है, उससे नहीं मिलूं तो मन में बेचैनी सी रहती है, उसकी आंखों में एक पावन देवनदी सी बहती है।
वाह, बहुत बहुत धन्यवाद।